हेलो फ्रेंड्स, नीटिंग डिज़ाइन में ये देखिए प्यारी सी बर्ड की डिज़ाइन, बहुत ही खूबसूरत, बहुत ही प्यारी डिज़ाइन, जिसे आप किसी भी बच्चे के sweater पे, ब्लैंकेट पे, जैकेट पे कहीं भी बनाइए। इसे मैंने बॉर्डर के रूप में बनाया है, आप अलग-अलग भी बना सकती हैं और इसी डिज़ाइन को थोड़ी-थोड़ी दूर पे पूरे sweater में भी बनाइए, तब भी ये बहुत ही खूबसूरत डिज़ाइन आएगी। बैक तरफ से ये देखिए मेरी डिज़ाइन ये इस तरह से दिखाई देती है। ये थोड़ी थोड़ी दूर पे मैंने फंदे को फंसा दिया है तो बहुत ही आसानी से ये डिज़ाइन बन गई। ये देखिए प्यारी सी बर्ड की डिज़ाइन। तो आज हम इस बर्ड की डिज़ाइन को बनाना सीखेंगे। इस बर्ड की डिज़ाइन को बनाने के लिए हमें सेवनटीन सेवनटीन के मल्टीपल फंदे चाहिए। सत्रह सत्रह के मल्टीपल फंदे लें तो ये डिज़ाइन बिल्कुल सेट होगी। और सत्रह के मल्टीपल फंदे लेने से ये दो बर्ड के बीच में ये हमारे दो दो फंदों का गैप आएगा। और जब इस डिज़ाइन को हम बनाएंगे फर्स्ट रो, तो ये देखिए दो वाइट और दो फंदे रेड, एक वाइट, एक रेड, एक वाइट, और इसके बाद यहाँ पे बीच में हमारे दस फंदे रेड के हैं और फिर यहाँ दो फंदे हमारे वाइट के आए हैं। इस तरह से दस फंदों के बाद ये दूसरे बर्ड हमारी शुरू हो गई। फिर यहाँ बीच में हमारे दस फंदों का गैप, ये एक वाइट के बाद दस फंदे हमारे रेड के हैं और फिर दो वाइट आया है। तो इस तरह से मेरी ये डिज़ाइन बनी है। तो आइए देखते हैं इस बर्ड की डिज़ाइन को, पूरा वीडियो हम बनाना सीखते हैं। ये देखिए बर्ड की डिज़ाइन को बनाने के लिए हमने यहाँ पे सेवनटीन फंदे पूरे लिए हैं और इन्हीं सेवनटीन फंदों को हमें बार-बार रिपीट करना है। तो इस डिज़ाइन की फर्स्ट रो, फर्स्ट रो में हम ब्लू कलर से एक उतार लिया, दो, तीन, चार फंदे ब्लू के। अब हमने यहाँ पे येलो कलर लिया है, आप अपने हिसाब से कोई भी कलर चूज कर सकती हैं। तो एक, दो फंदे येलो के, ये देखिए दो येलो हो गया, एक, दो फंदे ब्लू के, एक हमारा येलो, एक हम ब्लू से बनाएंगे, एक येलो और फिर हमारा ब्लू कलर, एक, दो, तीन, चार, पाँच और एक, छः फंदे ये ब्लू के हो गए। ये देखिए हमारी फर्स्ट रो है और इसे ही हमें फिर बार-बार रिपीट करना है। अब यहाँ पे ये देखिए रो नंबर टू आ गई। रो नंबर टू में हम ब्लू के ऊपर ब्लू से ही करेंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ और एक सात फंदे ब्लू के। अब हमारा येलो कलर, एक येलो, एक, दो ब्लू, एक हम येलो से बनाएँगे और इसके बाद फिर हमारा ब्लू कलर एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः फंदे हमारे ये ब्लू के। ये देखिए दो रो हमारी बन गई। अब रो नंबर थ्री पे हैं, जिसमें ब्लू कलर से एक उतारा, ये दो, तीन, चार, पाँच, छः फंदे ब्लू के। अब हमारा येलो एक, दो, तीन, चार, पाँच फंदे येलो। अब हमारा ब्लू एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ। ये देखिए row number four. Row number four में ब्लू कलर से एक, दो, तीन, चार फंदे ब्लू के। अब हमारा येलो एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ फंदे येलो। अब हमारा ब्लू कलर एक, दो, तीन, चार, पाँच। ये देखिए रो नंबर फोर तक मेरी डिज़ाइन बन गई। अब हम रो नंबर फाइव पे हैं, जिसमें ब्लू कलर से एक, दो, तीन, चार फंदे हमारे ब्लू के। चार ब्लू के बाद एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ, दस। ये दस फंदे येलो। अब हमारा फिर ब्लू कलर एक, दो, तीन फंदे ये ब्लू के। ये देखिए रो नंबर सिक्स है। रो नंबर सिक्स में हम ब्लू कलर से एक, दो, तीन फंदे ब्लू, एक, दो, तीन, चार, पाँच येलो, एक, दो, तीन ब्लू, एक, दो, तीन फंदे येलो के, एक, दो, तीन फंदे हमारे ये ब्लू के। ये देखिए row number seven. Row number seven में ये ब्लू कलर से एक, दो, तीन फंदे ब्लू। अब हमारा येलो, एक, दो येलो, एक हम ब्लू से करेंगे। फिर हमारा येलो, एक, दो, तीन फंदे येलो, एक ब्लू, एक, दो, तीन, चार, पाँच येलो, एक, दो फंदे हमारे ये ब्लू के। ये देखिए ये देखिए अब हम रो नंबर एट है, जिसमें एक, दो फंदे ब्लू के, एक, दो, तीन, चार येलो, एक हमारा ब्लू, एक, दो, तीन, चार येलो, एक ब्लू, एक, दो येलो, एक, दो, तीन फंदे ये ब्लू के। ये देखिए रो नंबर हमारी नाइन आ गई। रो नंबर नाइन में ब्लू कलर से एक, दो, तीन, चार फंदे ये ब्लू के। अब हमारा येलो, एक, दो येलो, एक ब्लू, एक, दो, तीन, चार येलो, एक ब्लू, एक, दो, तीन, चार येलो और एक हमारा ये ब्लू। ये देखिए ये देखिए हम row number ten, row number ten में एक हमारा ये ब्लू कलर, एक, दो येलो, एक, दो ब्लू, एक, दो, तीन, चार फंदे येलो के, एक हमारा ये ब्लू, एक, दो, तीन, चार फंदे येलो, एक, दो, तीन फंदे ये ब्लू। ये देखिए रो नंबर इलेवन, जिसमें ब्लू कलर से एक एक हम ये ब्लू से बनाएँगे। अब हमारा येलो आ जाएगा। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात फंदे येलो के, एक ब्लू, एक, दो, तीन येलो, एक, दो, तीन, चार, पाँच फंदे हमारे ब्लू के। ये देखिए row number twelve, row number twelve में ब्लू के ऊपर हमारा ब्लू कलर ही रहेगा। ये एक, दो, तीन, चार, पाँच ब्लू, एक हम येलो से बनाएँगे। एक, दो, तीन, चार फंदे ब्लू के, एक, दो, तीन येलो, एक ब्लू, एक येलो, एक, दो फंदे ये ब्लू के। ये देखिए रो नंबर ट्वेल्व तक ये मेरी बर्ड बन रही है। अब हम रो नंबर थर्टीन पे हैं। तो रो नंबर थर्टीन में ब्लू के ऊपर हमारा ये दो ब्लू ही रहेंगे, एक और एक दो। अब हमारा येलो कलर, एक, दो, तीन, चार, पाँच फंदे ये येलो के, और इसके बाद के सारे फंदे हमारे ब्लू रहेंगे। ये तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ और एक दस। ये देखिए ये देखिए row number fourteen. Row number fourteen मैंने ब्लू के ऊपर सारे ब्लू कर लिए हैं। एक ये येलो फंदे को भी हम ब्लू कलर कर देंगे। अब हमारा येलो कलर आ जाएगा। एक, दो, तीन फंदे येलो के। अब ब्लू कलर से एक, दो, तीन फंदे ब्लू के। अब ये देखिए, ये फोर्टीन रो में ये मेरी पूरी बर्ड की डिज़ाइन बन गई है। अब इसके आगे हम ऊपर प्लेन ब्लू कलर से बनाएँगे। आप अपने हिसाब से कोई भी कलर कॉम्बिनेशन बना करके इस छोटी छोटी बर्ड की डिज़ाइन को बना सकते हैं। तो आइए अब देखते हैं इस बर्ड डिज़ाइन का ग्राफ। ये देखिए, ये है बर्ड डिज़ाइन का ग्राफ। इस ग्राफ की हेल्प से भी आप इस डिज़ाइन को बना सकती हैं। ये देखिए, इसी ग्राफ की हेल्प से मैंने इस बर्ड की डिज़ाइन को बॉर्डर के रूप में बनाया है। मेरा वीडियो अगर पसंद आया तो प्लीज़ लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और कमेंट करके बताइए डिज़ाइन आपको कैसी लगी। Thank you.